बच्चों, मैं आज आप लोगों को कक्षा आठ में व्याकरण के कुछ भाग की विवेचना करूँगी, जिसमें से पहला भाग है भाषा, लिपि, बोली और व्याकरण, जिसको आप लोग कक्षा सात में भी पढ़ चुके होंगे। तो बच्चों देखिए, भाषा क्या होती है। ऐसा बताया जाता है कि सृष्टि के सभी जीवों में केवल मानव को ही वाणी का वरदान मिला है। अर्थात सृष्टि के सभी जीवों में केवल मानव ही अपने विचारों और भावों का आदान प्रदान करने की क्षमता रखता है। सामाजिक प्राणी होने के कारण विचारों के आदान प्रदान के बिना मनुष्य का काम नहीं चल सकता। अपने मन के विचारों और भावों को दूसरों तक पहुँचाने तथा दूसरे के भावों को समझने के लिए भाषा का सहारा लिया गया है। तो अब देखिए, भाषा शब्द संस्कृत की भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ है बोलना। बोलते समय हम अपने मुख से जिन सार्थक ध्वनियों को निकालकर अपने भावों या विचारों को प्रकट करते हैं, उसी को भाषा का नाम दिया जाता है। तो अब देखिए, इसके अनुसार भाषा की परिभाषा क्या हुई। भाषा की कई परिभाषाएँ निकल रही हैं। जैसे पहला है कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों, विचारों को बोलकर या लिखकर दूसरे मनुष्यों तक पहुंचाता है, या अपने मन के विचारों और भावों को दूसरे तक पहुंचाने तथा दूसरे के भावों को समझने के लिए जैसे कहा गया कि भाषा का सहारा लिया जाता है, तो उसके अनुसार हो गया कि अपने मन के भावों या विचारों को दूसरों तक पहुंचाने तथा दूसरे के मन के भावों और विचारों को समझने की प्रक्रिया को हम भाषा कहते हैं। तो इस परिभाषा के अनुसार यह स्पष्ट है कि मनुष्य अपने विचारों या भावों को व्यक्त करने के लिए भाषा का प्रयोग करता है। तो इसका प्रयोग दो प्रकार से किया जा सकता है, पहला बोलकर और दूसरा लिखकर। इसलिए यह स्पष्ट होता है कि भाषा के दो रूप हैं। पहला हो गया मौखिक भाषा, जो बोलकर प्रकट की जाती है, और दूसरा हो गया लिखित भाषा, जो लिखकर प्रकट की जाती है। अब आइए देखते हैं कि भाषा का मूल रूप क्या होता है। तो भाषा का मूल रूप मौखिक होता है। मनुष्य ने सबसे पहले बोलना सीखा, मौखिक रूप को सीखना नहीं पड़ता, यह धीरे धीरे स्वतः आ जाता है। लेकिन भाषा का लिखित रूप बाद में आता है। वह ऐसे है कि जब व्यक्तियों को अपने से दूर रहने वाले अपने मित्रों और अपने संबंधियों तक अपने विचारों को पहुंचाने में कठिनाई होती है, तब वह भाषा के लिखित रूप का प्रयोग करता है और तभी भाषा का लिखित रूप विकसित भी हुआ। अभी हमने बताया कि भाषा का लिखित रूप कब विकसित हुआ, तो आइए अब देखते हैं कि भाषा के लिखित रूप की क्या विशेषता है। तो भाषा के लिखित रूप द्वारा ही विचारों और भावों को भविष्य के लिए सुरक्षित रखा जा सकता है। तो देखिए, इसके अनुसार हुआ कि ज्ञान के संचित कोष का आधार लिखित भाषा ही है।
भाषा का लिखित रूप ही अस्थाई तथा मानक होता है। अब मौखिक भाषा की इकाई ध्वनि है, जबकि लिखित भाषा की इकाई वर्ण है। तो अब आइए देखिए कि पहले हम मातृभाषा क्या होती है। तो मातृभाषा बच्चों, भाषा का वह रूप है जिसे बालक सबसे पहले अपने परिवार में रहकर सीख जाता है, वही मातृभाषा कहलाता है। किसी परिवार में बोली जाने वाली भाषा को ही मातृभाषा कहते हैं।